Hello everyone, आज की इस lecture में हम object oriented programming के बारे में समझेंगे और ये देखेंगे कि किस तरह से java scripting में object oriented programming use की जाती है तो आज की इस lecture में हम object से related properties, constructor prototypes की private properties और कुछ different getters और setters को create करना सिखेंगे और ये देखेंगे कि कैसे हम inheritance की property को define करते हैं और कैसे इन्हें use करते हैं इसके साथ ही साथ हम कुछ parent methods के बारे में सीखेंगे और इस lecture में हम oops related within patterns की design करना सीखेंगे और act my script six के बारे में भी हम इस lecture में cover करेंगे तो आकिर कैसे object oriented programming java scripting में use की जाती है तो इसके लिए हम इस lecture में एक बहुत ही अच्छा descriptions देंगे तो इन सभी चीजों के लिए हमने बहुत ही अच्छे से इस course को manage किया है मैं चाता हूँ कि आप freely इन सभी चीजों को सीखें और समझें ये किस तरह से आपको coding skill को implement करना है तो ये सभी चीज़े यहाँ description में available हैं तो आएए देखते हैं तो अगर आप screen के left side में देखें तो यहाँ पर हमने sublime text editor को यहाँ पर use किया है ये एक basic text editor है आप चाहें तो किसी अन्य text editor को भी use कर सकते हैं तो यहाँ पर वो सभी code दिखाय जा रहे हैं और हम भी इसी text editor पर अपनी coding करेंगे and you can see I have google chrome here तो अगर हमें कोई file use करनी है या फिर कोई file open करनी है तो वो सभी चीज़े हम यहाँ से करेंगे और आने वाले समय में हम ACMA script 6 को भी इस lecture में cover करेंगे तो अब हम इस lecture में आके बढ़ते हैं और use किये जाने वाले बहुत सारे tools के बारे में हम यहाँ पर discuss करेंगे so I am going to click on developer tools तो यहाँ पर आपको कई सारे tools मिल जाते हैं और अभी यहाँ पर शायद एक error pop-up हो रही है तो हम यहाँ पर यह सभी चीज़ें open कर सकते हैं so I am going to click on scratch.js और आप type कर सकते हैं scratch.js तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने इसे developer tool के लिए यहाँ पर add किया है तो आप इसे chrome में इस तरह से use कर सकते हैं so just install this and मैं आपको यह दिखाऊंगा कि इसे कैसे open किया जाता है और आने वाले समय में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे हम इने use कर सकते हैं पस आपको मेरे साथ साथ इन सभी चीज़ों को follow करना है मैं नहीं चाहता कि आपको किसी भी तरीके की error मिले तो अगर आपने इससे पहले कोई भी java script related lecture नहीं देखा है तो मैं चाहता हूँ कि आप पहले java scripting के बारे में अच्छे से समझ लें क्योंकि इस lecture के लिए ये बहुत जरूरी है हम java scripting के साथ साथ यहाँ पर बहुत सारी चीज़े हैं जो cover करने जा रहे हैं और पहली चीज़ जो आज हम करेंगे वो है सबसे पहले हम एक basic object को यहाँ पर create करेंगे और इसे हम आपको different ways में दिखाएंगे जिसके द्वारा आप इसकी different properties को यहाँ पर define कर सकेंगे और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर customer को name दिया है ICT Academy तो अब हम इस customer के लिए एक function यहाँ पर find करने जा रहे हैं तो यह एक ऐसी situation है जहाँ पर हम एक return string को यहाँ पर use करेंगे तो अगर आप यहाँ पर नीचे की तरफ देखें तो हमने यहाँ पर अने चीज़ों को comma के साथ separate किया है तो हम यहाँ पर object से related properties को आपको use करना सिखाएंगे तो अभी हम एक दूसरे object को यहाँ पर use करना चाहते हैं जो कि इस address पर create किया जाएगा और इसके साथ ही हम यहाँ पर कुछ additional properties को भी include करेंगे So inside here like IIT Kanpur तो अभी हम इन सबी चीज़ों को commas के साथ separate करने जा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर double quotes और single quotes को इस तरह से use किया है और इसके अंदर ही हम इन सब चीज़ों को define करते हैं और यहाँ पर state और up मौजूद हैं और अगर हम आखिर में देखें तो हमें यहाँ पर किसी भी चीज़ को अभी close करने की जरूरत नहीं है और अगर आप इसे close करते हैं तो उसके लिए आपको semicolon का use करना है तो यह एक basic object है जो हम java scripting में use कर रहे हैं आप यहाँ पर अब कोई statement भी लिख सकते हैं तो यहाँ पर आपको जाने के लिए मैं refer करता हूँ तो अब देख सकते हैं कि अब यहाँ पर है और हमने अभी यह information hold की हुई है तो यह इस address के अंदर है तो मैंने अभी इस object के लिए इसे यहाँ पर refer किया है और यह refer करता है इस address पर जहाँ पर हमने इसे save किया है और यह अब reload हो रहा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं ICT Academy lives in IIT Kanpur तो इस तरह से हम यह समझ सकते हैं कि कैसे इस object को एक दूसरे object के अंदर कैसे refer किया जाना है तो इस तरह से हम कुछ अन्य properties को यहाँ पर add कर सकेंगे तो मैंने इसके लिए address दिया है India and there is inside of there and of course I'd be able to come in here and that information again just by referring to it तो यह हमारी country को show करती है और अब यह यहाँ पर pop-up हो रही है जिसे आप देख सकते हैं आप चाहें तो कुछ multiple different objects को यहाँ पर create कर सकते हैं मैं आपको यह बताऊंगा कि इन सब चीजों को कैसे use किया जाना है तो अगर आप multiple different objects को इस तरह से use करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए एक constructor function को define करना होता है और constructor एक ऐसा function provide करता है जिसके द्वारा आप किसी class में object oriented programming language की properties को use कर सकते हैं तो आपका object अब इस तरह से call किया जाएगा और अगर आप कुछ certain properties यहाँ पर receive करना चाहते हैं या फिर send करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर कर पाएंगे इसके लिए बस आपको वो value यहाँ पर pass करनी है या फिर आप चाहें तो object name से भी इसे call कर सकते हैं इसके लिए आपको data type यहाँ पर define नहीं करना होता या फिर ऐसी किसी अन्य चीज़ को यहाँ पर नहीं करना होता तो अगर आप कोई function यहाँ पर define करने जा रहे हैं तो मैं आपको बताता हूँ कि इसे कैसे use किया जाना है तो इसके बहुत सारे तरीके होते हैं और उसमें से हम कुछ यहाँ पर आपको दिखाएंगे So we define speak and function like that और जब भी यह function यहाँ पर इस constructor function के रूप में define किया जाएगा तो यह एक list बना देता है जिसमें हम इस function को विविन तरीके से follow करते हैं और बात में आप कई सारे informations को यहाँ पर return कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें इस name की एक लंबी list मिल गई है तो आई एक person name ICT Academy को यहाँ पर create करते हैं और इसे हम एक person की value पर equal करते हैं तो हमने अभी name के लिए इस तरह से इसे pass किया है तो यहाँ पर हमने इस name को इस तरह से pass किया है और अब हम इसी की मदद से find करेंगे हम चाहें तो यहाँ पर street address की मदद से भी इसे pass कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पर एक new person object name ICT Academy को create किया है और मैं भी इसे document.write के द्वरह यहाँ पर call करना चाहता हूँ so I can go with ICT Academy like this और अब हम एक specific function को यहाँ पर call कर रहे हैं मैं इसलिए इसे call करना चाहता हूँ जिससे कि हम इसे use कर सकें और इसे हम call करते वक्त dot operator का use करेंगे इसके बाद हम इसे reload कर सकते हैं और आप मेरा नाम ICT Academy यहाँ पर देख सकते हैं तो मैं अभी IIT कानपुर के लिए यहाँ पर live हूँ और अगर आप यहाँ पर आएं तो आप यहाँ पर check कर पाएंगे कि यहाँ पर कुछ specific objects यहाँ पर दिखाए गए हैं और यह इस instance के लिए कुछ specific objects हैं जो इस तरह के हैं और अगर हम कुछ ऐसा कहते हैं जैसे ICT तो यह एक person के लिए एक meaning होती है जिसे object type के द्वारा यहाँ पर define किया जाता है तो अब हम इसे check कर सकते हैं और अगर हम अब ICT Academy के लिए यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हम से कुछ instance इस तरह से पूछे जा रहे हैं and it is a person object so you can see ICT Academy is a person that comes back as true तो यहाँ पर यह सभी चीज़े हैं जो बहुत उपयोगी हैं because अब हम यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको use करने जा रहे हैं और अब हम इन objects को यहाँ पर pass कर सकते हैं तो अभी हम इसके लिए एक function तयार करते हैं और हमें इसकी values को यहाँ पर change करना है तो ऐसा करने के लिए हमें पहले एक दूसरा function यहाँ पर create करना होगा और फिर उस function को change करके हम इसे call कर सकते हैं तो अब हम इस person के लिए यहाँ पर यह सभी चीज़े receive करेंगे So just go person name is equal to enict academy तो अब मैं आपको यह दिखाऊंगा कि कैसे हम इसे privately यहाँ पर आसान तरीके से कर सकते हैं अभी आपको इसके बारे में परिशान होने की जुरुत नहीं है तो हम अब इसे call करने वाले हैं एक नए function के साथ जिसका हम name change कर देंगे और अब हम यहाँ पर ict academy को pass करके देखेंगे और हम यह देखेंगे कि क्या हम अगर इसे pass करते हैं तो हमारी values change होती है और output हमारा क्या आता है तो यहाँ पर आप एक बात याद रखेंगे कि हमें इसे cards में लिखना है और अब हम यहाँ पर ict को type करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह हमारा नाम है और अब हम इसे यहाँ पर ict academy से change कर रहे हैं तो यह काफी important है हमारे objects के लिए और अभी हम इसे इस reference के लिए equal करने जा रहे हैं तो यह बिल्कुल same exact object है तो जो भी चीज़ें यहाँ पर contain की जाती है वो सभी चीज़ें इसके equal हो जाती है तो same data है जो यहाँ पर इस चीज़ के equal हुआ है तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर एक person के लिए value true आ रही है तो यह person 1 अब नए person के equal हो चुका है I will also pass in Amit now and then we are also pass in 1,2,3 main and यहाँ पर आप देख सकते हैं नए object convert हो चुका है और अगर हम यहाँ पर आएं तो यहाँ पर हम देख पाएंगे कि यह सभी चीज़ें यहाँ पर equal हो चुकी है we will say they are equal and अब हम इसकी equality को यहाँ पर चेक कर सकते हैं तो अगर आप यहाँ पर आएं और इस person 1 के लिए इसे चेक करके देखें तो यह हमें double equal या triple equal के according इसे चेक करना है तो यहाँ पर यह better नहीं करता कि हम किस person के लिए इसे चेक कर रहे हैं बस हमें चेक करते वक्त double equal के true इसे चेक करना होगा और अगर हम value चेक करना चाते हैं तो उसके लिए हमें triple equals की जरुरत होगी So check the type also और अब हम यहाँ पर इस situation के अंदर देख सकते हैं कि यहाँ पर यह false के according equal हुआ है और अगर हम अब double equal को यहाँ पर change कर दें तो हम देख सकते हैं कि यह बिल्कुल same exact answer यहाँ पर indifferent equalities के लिए चेक कर रहा है तो अगर हम अब इस prototype की बात करें तो हर एक function इस prototype की property को use करता है और यह हर एक object यहाँ पर contain करते हैं जिसके द्वारा हम इसकी properties और method को add कर सकेंगे तो यह prototype object है जिसे अब हम execution के वक्त यहाँ पर call कर रहे हैं और अब हम इसे use कर सकते हैं So this is our object here तो आईए अब यहाँ पर चलें और एक generic function यहाँ पर create करके देखें क्योंकि हमें हर एक function के लिए इसके prototype objects को contain करना है तो यह हमें एक value यहाँ पर return करेगा So number 1 plus and the number 2 addition right here तो अब हम जो चीज़ करने जा रहे हैं उसमें हम in different things को देखना चाहते हैं कि क्या यह अब हमारे output के लिए able हुई है So we come in here and find out the number of arguments that this function receive तो अब हम इन number of arguments को यहाँ पर देख रहे हैं और यहाँ पर अगर हम बात करें क्या कि इन number of arguments की length कितनी होने वाली है तो हम देख पाएंगे कि यहाँ पर हम इन arguments को ही केवल अगर देखें तो यह two and the number of arguments जो हमने यहाँ पर receive किये हैं तो वो दोनों यहाँ पर इस property के लिए add होने जा रहे हैं तो यह एक method है जिसके द्वारा हम object को prototype के purpose पर यूज कर सकते हैं तो आईए अब एक और यहाँ पर create करें तो यहाँ पर हमने इस situation के लिए एक object देखा है and we'll go function and then we'll create a mammal function आप इसे mammal object भी कह सकते हैं तो हम यहाँ पर दुबारा आ चुके हैं and angle this is name and this is equal to the name that we passed in this तो हमने यहाँ पर एक function create किया है और यह function इसके return mammal के equal है तो यह वो एक name है जिसके द्वारा हमने इस value को equal किया है हम अब इसके prototype को यहाँ पर use कर सकते हैं और हम एक additional variable यहाँ पर add करेंगे तो इसके reference से हम function name को यहाँ पर follow करेंगे prototype के द्वारा so let's just say that I want to add a sound for this तो मैं भी इसे एक function के रूप में use नहीं करना चाहता क्योंकि यह एक situation है जिसमें हमें एक string को यहाँ पर pass करना है so I just want to this to be string for girl तो यह हमारे mammals के लिए एक default version है और इसके साहिता से अब हम एक दूसरे reference के लिए इस prototype को add कर सकते है तो हमने यहाँ पर एक function add किया है और अगर अब हम इस function को यहाँ पर equal करना चाहें तो उसके लिए हमें बच इसकी value को यहाँ पर pass करना होगा just going to return whatever the name of it and it's plus and then I'll say that then after that I'm going to pass back तो अभी हम एक specific mammal function यहाँ पर create करना चाहते हैं जिसे हम grower कह सकते हैं तो यह एक तरीके का mammal function है जिसे हमने grower नाम दिया है तो हम अब इसे document.write के द्वारा call करनी के लिए able हैं और तो अब हम इसे इस तरह से add कर रहे हैं और अब हम इसे properly use कर सकते हैं तो यह सबी चीज़े हैं जो हमें अब यहाँ पर करनी होगी so you can see grower says gore so that how can we create another object तो हम यहाँ पर कुछ different variables create करेंगे और कुछ इसके अलावा कुछ different functions भी यहाँ पर हम create करेंगे तो इस तरह से इस prototype को use करना काफी आसान है और इसके द्वारा हम कई सारे चीज़े यहाँ पर कर सकते हैं so come in here and list all properties of an object और इसके लिए हम अब एक loop structure को use कर सकते हैं तो हमने यहाँ पर एक variable prop नाम से create किया है यह temporary value को hold करेगा तो यह भी एक property होती है जो हम किसी situation में grower के अंदर use कर सकते हैं तो हमने इसके लिए यहाँ पर यह properties देखी है और हमने इसे एक specific name grower से यहाँ पर specify किया है तो आखिर हम इन properties को कैसे reference कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर इसके name property के द्वारा इसकी value को associate किया है और अब हम इस grower से related informations को प्राप्ट कर सकते हैं हमें बस इसे print out करना होगा तो यह entire function है जो यहाँ पर दिखाया गया है और अगर हम बात करें इसे print out करने की तो अब हम entire function को इस तरह से use कर सकते हैं और हम बात में इसे use करते वक्त doctoring भी कर सकते हैं तो अभी आपको इन different objects से ज़्यादा परिशान होने की जुरुत नहीं है तो यह सभी चीजे काफी आसान है and you can do just javascript और मैं अभी कुछ scratching यहाँ पर इस surface पर करने वाला हूँ तो मैं चाहता हूँ कि आप इन सभी चीज़ों को आराम से देखें हमें अब इस property को यहाँ पर verify करना होगा तो यह prototype part है इस object का और इस object में हमने इस document को इस तरह से pass किया है अगर हम अब इसके name को देखें तो हम इस prototype या फिर grower के part को यहाँ पर देख सकते हैं इस grower से related सभी चीज़े यहाँ पर use कर सकेंगे so we can use cheat sheet and don't worry to memorize all this stuff because this is the reason why I made you cheat sheet अब हम इस part की name को यहाँ पर check करने वाले हैं क्योंकि यह grower के लिए हमने use किया है तो यह exact चीज़े हैं जो हम यहाँ पर अब कर सकते हैं तो आईए देखते हैं कि क्या हम इस grower की properties को यहाँ पर check कर सकते हैं और यहाँ पर हम इसे verify भी करेंगे so let's just say grower.hash on property and then we will pass in sound this time instead तो आप अब grower property की name यहाँ पर देख सकते हैं और अभी हमें यहाँ पर so we comes back in true and the reason why his name is indeed in here because however sound comes back as false and that's the reason why we have that in the prototype तो आखिर कैसे हम इस different चीज़ों को यहाँ पर check कर सकते हैं आईए देखते हैं तो यह काफी आसान है इसमें आपको परिशान नहीं होना है हम इसके लिए बस एक method को यहाँ पर add करेंगे में जाना है और एक function जिसे हम इस array object के थूँ यहाँ पर use करने वाले हैं इसके द्वारा अब हम इसे use कर सकते हैं तो यह हमें इस array में इस सबी चीज़ों को search करने के लिए अलाव करता है तो अगर एक item यहाँ पर use किया जाएगा तो आए देखते हैं कि आकिर हम यह सब चीज़ें कैसे करेंगे तो just create it and since it isn't already built in so we can pass in a value तो यह एक array है जिसके द्वारा हम एक loop को यहाँ पर create करेंगे और अभी हमने इसके starting value 0 रखी है so it starts off with the first index and it will cycle through this is the reference to the array तो यह वो length है जिसके द्वारा हमने इसे cycle किया है तो यह सबी different items हैं दिखाई जा रहे हैं तो अब हम इसके end में आ चुके हैं और अगर हम इस situation की तिरफ चलें जो इस array item के equal है तो हम इसकी values को देखना चाहें तो हम यह देख पाएंगे कि हम अभी एक true meaning value को यहाँ पर return कर रहे हैं और अगर हम अब किसी item को यहाँ पर search करना चाहें तो हम इस array के अंदर एक loop generate करके इन सभी values को search कर सकते हैं और अगर value नहीं मिलती है तो हमें एक false value return होती है तो आप देख सकते हैं कि यह काफी easy है और हम कैसे एक additional function यहाँ पर add करते हैं जिसके द्वारा हम एक object को यहाँ पर बना सकेंगे तो यह java scripting के अंदर हम यह सभी चीज़े कर रहे हैं तो आई अब यहाँ पर चलें और इसे एक बार verify करके देखें So let's create a new array तो यह कुछ sample values हैं जो हमने अभी create की हैं और अब हम यहाँ पर अगर कुछ values को search करके देखें तो अगर यह true होती हैं So if we could say something like 3 in array तो अगर मान लीजे हमने एक value 3 को यहाँ पर array में search किया है तो अगर यह value search हो जाती है तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारा sample array जो हमने बनाया है वो कारे कर रहा है तो हमने यहाँ पर एक function को create किया है और हमने इसमें कुछ values यहाँ पर enter की हैं इसमें एक value 3 भी है तो जब हम इसे reload करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमें जो answer मिल रहा है वो true है क्योंकि हमने अभी इसे 3 value के लिए check किया था तो अगर अब हम इसकी private properties की तरफ चलें तो उससे पहले हम जान लें कि यह सभी properties एक object को show करती है और यह वो public function है जिसे हमने इसके लिए modify किया है आप चाहें तो इसे कुछ properties के लिए modify कर सकते हैं और चाहें तो delete भी कर सकते हैं तो अभी हम इन private properties को यहाँ पर declare कर रहे हैं इसके लिए हमें एक variable create करना होगा जो कि एक constructor के लिए use किया जाएगा तो यहाँ पर कुछ secret codes हैं जो हम use करने वाले हैं और अगर हम अपने secret codes को यहाँ पर protect करना चाहें तो इसके लिए हमें इसके properties को order करना होगा तो हमने अभी से यहाँ पर declare किया है और यहाँ कुछ secret numbers हैं इसमें हमने शुरुआती value को 78 से equal किया है और मैं आपको इसके private और protected part को भी दिखाना चाहूंगा तो हमने यहाँ पर एक function create किया है जिसके द्वारा हम इसकी values से interact कर सकेंगे तो यह वो तरीका है जिसके द्वारा हम इसे manipulate कर सकते हैं और इसी के द्वारा हम इन numbers को प्राप्ट कर सकेंगे तो आखिर यह सब चीजें किस तरह से हो रही है मैं चाहता हूँ कि आप इन सबी चीजों को ध्यान से देखें तो अगर हम आप किसी number को यहाँ पर search करना चाहें तो उसके लिए हमें इसे pass करना होगा और हम अगर यहाँ पर एक condition दे that is greater than 78 तो अगर हम इसे simple एक 78 number के through hold on करें या फिर कोई value return करें तो हम यहाँ पर इस तरह से output को प्राप्त कर सकते हैं so that's lower else if the number that they are searching for is less than 78 well then we are going to return that they need to guess something that is higher and then else in that situation that means they actually guessed it तो अभी हम यहाँ पर एक value यहाँ return करने जा रहे हैं तो आए अब यहाँ पर चलें और इन सभी चीज़ों को यहाँ पर एक बार verify करके देखें तो अभी यह हमारे function के outside जा सकती हैं क्योंकि यह private values हैं और अभी हम इस secret value के लिए इसे create करने वाले हैं तो यह एक new secret value होगी जो हम इस secret code function के लिए use करेंगे तो आए यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर एक documents को प्राप्त करते हैं तो यहाँ पर कुछ secret numbers होगे जो हम इस value के लिए pass करेंगे So let's go in here and try to get it तो हमने यहाँ पर कुछ secret values इस तरह से प्राप्त की हैं और हमें बस इसके लिए कुछ secret numbers यहाँ पर pass करने होते हैं तो आए देखते हैं कि यह कारे कर रहा है या नहीं So let's go and see तो अगर यह कारे करता है तो इसका मतलब यह हुआ कि हमें secret numbers की values यहाँ पर प्राप्त होगी और अगर यह कारे नहीं करता है तो हमें कोई भी value secret number के लिए प्राप्त नहीं होती है So let's try और आप देख सकते हैं कि exactly हमने जिस तरह से इसे किया है So we'll just play nice and just call the function So हमने यहाँ पर इसे create किया है and let's go in 70 the number and we'll say secret तो हमने अभी इस number को इस तरह से guess किया है and the first number we are going to guess is 70 तो आप देख सकते हैं कि हमें इस value के लिए एक higher value प्राप्त हो रही है and we need to guess a different number and indeed if we come in guess 78 that gives us the option to know that it's true तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ अन्य चीज़े इस तरह से pop-up हो रही है और यह काफी interesting है क्योंकि अगर हम कोई भी function यहाँ पर add करें या फिर किसी अन्य फंक्शन को यहाँ पर use करें तो वो इस secret numbers को यहाँ पर hold नहीं कर सकता तो आईए अब secret code part पर चलते हैं और देखते हैं कि इसका prototype किस तरह का है so get secret because you are thinking trick G तो मैं अब यहाँ पर आ सकता हूँ और अभी हम इस values को यहाँ पर hold करना चाते हैं so we will create a function now and इसका पूरा purpose यह है कि हम इस secret value को return करके देखना चाते हैं तो अब हम इस secret value के लिए चल रहे हैं और आए देखते हैं कि जब भी हम इसे call करते हैं तो आखिर हमें क्या value प्राप्त होती है तो हमने अभी भी इसे प्राप्त नहीं किया है because it is protected secret number तो यही वो point है जहाँ पर हम इसे foil कर सकते हैं so we will say secret get secret and whenever we rewrote that you are going to secret number is undefined तो यहाँ पर अब आप possibilities को देख सकते हैं और अगर हम इसे एक private variables के दुरू create करना चाहें तो उसके लिए हमें java scripting में कुछ objects को create करना होगा और हम उन्हें protect भी कर सकते हैं तो ऐसा करने पर अब हम इन सभी कारें को करने के लिए able हो जाएंगे तो यह वो function है जो हमने यहाँ पर use किया है so just go and throw a secret number inside of these instead of 78 तो आप देख सकते हैं कि यह यहाँ पर अच्छी तरह से कारे कर रहा है तो आएए अब कुछ different तरीकों से इन्हें फिर से create करके देखें तो हमें इसके लिए एक getters और setters यहाँ पर create करना होगा तो ऐसा करने के पहले आए कुछ अन्य चीज़े पहले समझ लें जो हमें object oriented java scripting में सीखनी है तो अब getters और setters तोनों एक ऐसी चीज़े हैं जिसके द्वारा हम अपने data को rotate कर सकते हैं पर एक्जामपल अगर वे कोई भी number input नहीं करते हैं पर name और something like that फिर भी हमें कुछ useful चीज़े यहाँ पर provide की जाती हैं जिसके द्वारा हम values को access करनी के लिए able हो जाते हैं तो मैं अभी आपको कुछ different getters और setters दिखाना चाहूंगा क्योंकि आपने अगर दूसरे लोगों की java scripts देखी हो तो आप देख पाएंगे कि हमने यहाँ पर क्या चीज़ें implement की हैं क्योंकि हमें इसे बहुत numerous difference तरह से कारे करना है और हम आपको कुछ object oriented java scripting से related कुछ अन्य चीज़ें यहाँ पर दिखाना चाहेंगे तो मैंने अभी यहाँ पर एक old address के लिए इस object को create किया है और अब हम यहाँ पर एक getter create करना जा रहे हैं तो आइए पहले इसे एक address दे and going to do it's going to combine all of the data तो यह इस line में पूरी तरह से combine हो चुका है तो आइए अब देखते हैं कि हमें क्या return value मिलती है so just put in the streets and it's also going to go and divide all this stuff up so this is with commas and there you can say it's going to get the secret the city and the state and return that तो यहाँ पर अब यह सब चीज़ें implement हो चुकी हैं और आप देख सकते हैं कि हमने इसे कैसे किया है और एक ऐसे कारे कर रही है तो हमने अभी इसे इस commas से फिर से एक बार separate किया है और अब हम इसे इस user को send करने जा रहे हैं और देखते हैं कि यह इसे allow करता है या नहीं so send in the three values and then I am going to split up and stick them into their separate pieces तो अब शायद हम पूरी तरह से इसे access कर सकें और हम इस address को यहाँ पर use कर सकें तो यह वो तरीका है जिसके दौरा हम setter को यहाँ पर create करते हैं इसके लिए बस हमें एक address set करना होगा और उसके बाद हम entire address को यहाँ पर pass कर सकेंगे यह बात अलग है कि मैं इसकी अभी पूरी तरह से guarantee नहीं ले सकता कि यह सही तरीके से कारे करेगी लेकिन आइए देखते हैं कि अगर हम एक बार data को यहाँ पर pass करें तो हमें क्या मिलता है इसके लिए बस हमें कई बार इसे try करना होता है और values को check करना होता है तो यह काफी आसान है बस आपको important चीज़ों पर focus रखना है and I am going to convert this into a string now and after then I am going to split it तो आप देख सकते हैं कि हमने इसे कैसे split किया है और हमने कैसे इसे commas के साथ इसे separate किया है तो यह different चीज़े हैं जो हमें यहाँ पर ध्यान देनी है और तब हम इसे use कर सकेंगे और इसे different parts के लिए assign भी कर सकेंगे so we'll go the street is going to be in the part array index 0 and if they didn't enter anything just to protect myself I can just throw some quads तो अब हम इसे default value के लिए use कर सकते हैं और अगर हम यहाँ पर address part में city option के लिए आएं तो अब आप इसे second index में देख सकेंगे तो यह इस value को contain कर रही है और अगर अब हम finally state option के लिए यहाँ पर आएं और देखें कि last index में क्या value एकपल हुई है तो इस तरह से हमें यह चीजें set करनी होगी so we will go through just an empty thing inside of it and okay so that's how our setter is going to work तो आकिर यह सभी चीजें बहुत आसान है और हमें बस इसे सही तरह से perform करना होता है और जब हम ऐसा करते हैं तो हमें बस address को call करना है और setter के लिए एक address set करना होता है इसके बाद हम इस चीजों को यहाँ पर pass कर सकते हैं और यह काफी आसान है और अब हम यहाँ पर एक setter इस तरह से call करने जा रहे हैं इसके लिए बस हमें एक equal sign यहाँ पर रखना होगा और हमने अभी यहाँ पर कोई function use नहीं किया है so we just come in and we'll say 1, 2 and 3 and main street तो हमने अब यहाँ पर इसे commas के साथ divide किया है and there we go तो अब हम यहाँ पर आ चुके हैं और अगर हम address की तरह देखें तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम caters को यहाँ पर यूज कर सकते हैं और इसके लिए हम कैसे address को यहाँ पर mention करेंगे तो दोबारा हमें यहाँ पर parenthesis को use नहीं करना है तो यह एक तरीके का normal type of function है और अगर हम इसे अब reload करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर exact value क्या print हो रही है और of course हम जो चीज़े चाहते हैं वो यहाँ पर आ चुकी हैं तो यहाँ पर यह items हैं जो print हुए हैं क्योंकि हमने इसे इस तरह से divide किया है और अगर हम आप यहाँ पर आएं और इस city के लिए इन options को देखें तो इसके लिए हमें एक specific variable के तरू इसे call करना होगा और फिर हम city option को यहाँ पर print out कर सकते हैं तो यह एक demonstration है कि कैसे हम getters और setters को कैसे use कर सकते हैं और हम आपको यह भी बताएंगे कि कैसे हम इसे deprecated कर सकते हैं और कैसे हम within creators के लिए getters और setters को use करते हैं तो अब हम यहाँ पर एक constructor function create करने जा रहे हैं और हम इसके coordinates को यहाँ पर इस तरह से call करेंगे So I am going to create a couple more getters and setters and I am going to show you something like that are still used a lot तो मैं अभी आपको यह सभी चीज़ें एक साथ दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे हम इसे up-to-date रख सकते हैं और कैसे हम getters और setters को यहाँ पर इस तरह से use कर सकेंगे तो मैं अब आपको दिखाने जा रहा हूँ कि Java script में कैसे हम getters और setters को use करते हैं तो अभी हमने कोई भी चीज यहाँ पर सभी browser के लिए implement नहीं की है लेकिन जल्द ही हम यह सभी चीजें अलग अलग तरीके से implement करेंगे और फिर हम इसके लिए कुछ values को यहाँ पर define करेंगे So for getter and setters, for this that we are latitude and latitude inside of there and how we would do that is go object to underscore and define getter to underscores and we are going to call what we are going to pass inside of here So this is the prototype तो अब हम इसे यहाँ पर assign करना चाहते हैं and इसके लिए यहाँ पर यह coordinates हैं जो इस prototype के लिए यहाँ पर दिये गए हैं तो अगर हम इसकी actual properties को यहाँ पर by name पास करना चाहें तो उसके लिए हमें बस इस code के लिए इसे यहाँ पर call करना होगा और फिर उसके बाद हमें एक यहाँ पर function create करना है और अगर आप यहाँ नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पर हमने semi-colons को use किया है आपको बिल्कुल भी confused नहीं होना है यहाँ पर जो चीज़े कर रहे हैं उसे कैसे use किया जाना है तो यहाँ पर हमें latitude और longitude values प्राप्त हो रही है तो हमने केवल यहाँ पर एक getter को create किया है और मैं आपसे promise करता हूँ कि आप अगर इससे contact होते हैं कुछ अन्य लोगों के quotes के तरू तो अब आप इसका use कर सकेंगे और मैं आपको यह दिखाऊंगा कि इसे कैसे use किया जाना है और मैं यह भी define करूंगा कि कैसे setters को call किया जाता है So once again हम यहाँ पर इस prototype को इस तरह से pass करने जा रहे हैं जिसके द्वारा हम setter function को यहाँ पर assign कर सकेंगे तो आईए अब दुबारा इस coordinate को यहाँ पर देखते हैं तो यह वो prototype है जिसके द्वारा हम अब इसे define करने जा रहे हैं तो हमें अभी इसे define करने के लिए एक name की जुरुरत होगी So I am going to call this set code और दुबारा मैं अब इसे define करने जा रहा हूँ अपने functions में तो मैंने अभी हमारे setter को इस function के लिए यहाँ पर define किया है तो यह हमारी coordinates हैं जिसे हम यहाँ पर pass करेंगे and it put the semicolon there तो आप इसे लगाना ना भूलें और हम अब इसे यहाँ पर divide करने जा रहे हैं and I will divide everything applied and we did with the address before तो मैं अब इस चीज के equal parts करने जा रहा हूँ और बाद में हम इसे एक string में convert कर सकेंगे so once again I am going to split that string based of commas and spaces तो मैं भी इसे एक latitude के लिए इस तरह से assign कर रहा हूँ so this is equal to the part area index 0 or let's just throw nothing inside of there तो मैं यहाँ पर longitude के लिए भी same तरीके से यह सब चीजे पास करूँगा so that's going to one or nothing and there you can just define getters and setters for an object constructor तो अब हम यहाँ पर आ चुके हैं और आए इसे पहले test करके देखते हैं so test it is equal to create a new coordinate object तो अब हम यहाँ पर setter को इस तरह से call करना चाहते हैं by going to US coordinate तो अब हम set code को यहाँ पर दुबारा parenthesis में इस तरह से use नहीं करना चाहते तो यहाँ पर अगर हम बात करें latitude और longitude की तो हमें इन दोनों को सही तरीके से set करना होगा जिससे कि हमें जो informations output के रूप में प्राप्त करनी है वो गलत ना हो so we will say something like coordinates and we will able to come in and just call just coordinates तो हम यहाँ पर अब getter को इस तरह से call कर रहे हैं और अगर हम अब इसे reload करें तो हम दिख सकते हैं कि यह कैसे यहाँ पर कार कर रही है so I have many zeros and coordinates तो यह जादा बड़ी बात नहीं है हमें बस यहाँ पर getters और setters को सही तरीके से create करना होता है और मैं आपको यह दिखाऊंगा कि कैसे हमें getters और setters को यहाँ पर create करना है इसके लिए बस हमें कुछ properties को यहाँ पर define करना होता है तो अब हम आगे बढ़ रहे हैं और एक point constructor function को यहाँ पर create करने जा रहे हैं तो मैं यह सभी चीज़े यहाँ पर आपको दिखाऊंगा कि यह कैसे कार करती हैं तो अब हम यहाँ पर एक getter और एक setter यहाँ पर add करने जा रहे हैं जिसके द्वारा हम इन properties को define करके इन ही use करेंगे और हम आपको यह दिखाएंगे कि कुछ reference object की मदब से हम इस कैसे perform कर सकते हैं तो अब यहाँ पर चलते हैं और इसके properties को define करते हैं तो आखिर हम यह सभी चीज़े कैसे करेंगे so we are going to pass in the prototype to attach our new function to show that going to be point and take guess what this is going to be prototype once again तो अब हम यहाँ पर इसके name पो define करने जा रहे हैं and I am going to call this point position हमें यहाँ पर अब curly brackets ती उस करने हैं और अब हम यहाँ पर हमारे getters और setters के लिए एक function define कर सकते हैं तो यह बिल्कुल simply इस तरह से किया जाना है और अब हमें एक string of course यहाँ पर return होगी so it's going to have x and then it's going to return the x position for this guy and then it's also going to get the y position so output that as well as so y position तो यह वो तरीका है जिसके द्वारा हम getters को define करते हैं और इसकी feminine properties को define और use करते हैं so let's go and create a setter now so once again so just to find the function it's going to be passed in a string called the point तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने इस array में इस तरह से use किया है और अब हम इसे commas और spaces के साथ यहाँ पर separate करने जा रहे हैं तो अब हम इसके individual part को इस तरह से stick करेंगे और ऐसा करने के बाद हम यहाँ पर semicolons को use करेंगे क्योंकि हमें इसे close करना है तो यह वो सभी चीज़े हैं जिसे हमें यहाँ पर getters और setters को use करने के लिए necessary हैं और इस तरह से हम इसकी properties को define करते हैं तो अब हम यहाँ पर कुछ points create कर सकते हैं तो यह कुछ point object होंगे और इसके द्वारा हम setters को यहाँ पर call कर सकेंगे so by going a point and calling point position then we will pass in 100 for the x and 200 for the y तो अब हम अपनी screen पर इस information को output के रूप में देख सकते हैं so like point position and then we will just go a point like that तो अब हम देख सकते हैं कि getters ने यह values किस तरह से hold की है so just go point position and once again same exact thing and close the top तो यह वो तरीका है जिसके द्वारा ही सभी चीज़े कार करती है और मैंने आपको यह different चीज़े यहाँ पर आपको दिखाएं कि getters और setters कैसे use किये जाते हैं और आगे मैं आपको और चीज़े बताऊंगा कि कैसे हम getters और setters को update कर सकते हैं तो जब भी हम getters और setters को create करते हैं तो उस वक्त यह एक तरीके से ACMA script 5.1 version पर based होती है तो आईए यहाँ पर चलते हैं और अगर हम अब यहाँ पर एक circle create करना चाहें तो इसके लिए हमें इसकी radius को यहाँ पर receive करना होगा तो यह काफ़ी simple है इसके लिए हमें यहाँ परिशान नहीं होना है so let's put an underscore here to separate this तो हम यहाँ पर दूसरी radius के मुकाबले इसे separate करने के लिए underscore को use कर रहे हैं और अब हम इसके prototype को दुबारा यहाँ पर use करना चाहते हैं so create the setter and to do that we just type in set and radius followed by radius so right here what it's going to be receiving then तो हमने जो भी चीज़े यहाँ पर इस radius के लिए दी है हमें उसी के according यहाँ पर output मिलेगा so we have stored inside our object is equal to the radius and that we passed in and getter part of it is going to be radius and it's not going to receive anything और यह हमारी radius के लिए यह value यहाँ पर return कर रहा है तो यहाँ पर आपको ध्यान लगना है कि हमें यहाँ पर commas के तुरू इसे separate करना है क्योंकि अगर हम comma को use नहीं करेंगे तो हम कुछ अन्य चीज़े जब यहाँ पर area को calculate करने के लिए create करेंगे तो उसमें शायद यह सभी चीज़े कारें ना करें तो हमने यहाँ पर area के लिए एक दूसरा function create किया है और यह हमें इस related value को यहाँ पर written करेगा So we can call the type value of pi because that's stored inside the javascript in our math library और जब भी हम radius को यहाँ पर देते हैं तो pi value से multiply होके हमें area दे देती है तो अब हमें अनावश्य commerce की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है और अब हम इसे close करने के लिए semi-cosm को use कर सकते हैं और अब हम यहाँ पर एक circle object create कर सकते हैं तो हमने यहाँ पर radius को pass किया है और इसकी value को इस तरह से यहाँ पर set किया है आप चाहें तो यह radius value change कर सकते हैं इसके लिए बस आपको values को update करना होगा so you can change it to 15 and अब हम यहाँ पर आ सकते हैं और हमारे informations को यहाँ पर screen पर output के रूप में देख सकते हैं so this is a circle and with radius and how we will be able to get a hole of that radius again we will using the getter here in this situation तो अगर हम इसके area को calculate करना चाहें तो उसे भी हम area function के दवारा calculate कर सकते हैं so just go search area and then let's say that we want this only to be two decimal philasus तो हमें अब इसे पहले यहाँ पर fix करना होगा और मैंने इसे हमारे इस javascript lecture के लिए इस तरह से सेट किया है मैं नहीं चाहता कि किसी भी point पर आकर आप परशान हो तो exactly यहाँ पर हमने line 18 के लिए इसे इस तरह से use किया है and put that dot in there you can see right here say this radius is not defined say now you can see circle with radius 15 and has an area of 7006.86 तो यह वो तरह है जिसके दौरह हमने getters और setters को यहाँ पर create किया और यह सभी चीज़ें हम अपनी javascript में use कर रहे हैं और अगर आप चाहें तो कोई भी चीज़ यहाँ पर इससे inherit भी कर सकते हैं और मैं आपको inheritance properties के लिए भी javascript में एक demonstration दूँगा कि इसने कैसे use किया जाना है और इसके साथ ही मैं आपको यह बताऊंगा कि इनके prototypes को कैसे हम use कर सकते हैं जब भी आप एक function यहाँ पर call करते हैं let's say it's park inside of a dog it's going to first check the dog object and find park and it's going to execute it तो जब भी हम किसी variable name को यहाँ पर declare करते हैं और उसके साथ ही हम किसी prototype object को यहाँ पर call करते हैं तो वो एक variable dog के अंदर इसे use करना चाहेगा तो dog object इसे find करता है और फिर यह check करता है कि object किस तरह से use किया जाना है तो यह एक object है जो यहाँ पर इस तरह से create किया गया है और अगर हम इसे inherit करना चाहें किसी दूसरे object से let's say it's animal and name is actually stored inside of animal how we are going to get a hold of this because dog is a separate object from animal तो यह काफी simple तरीके से यहाँ पर किया जा सकता है इसके लिए आपको परिशान होने की जुरूरत नहीं है just make a prototype and equal to that animal object और फिर आप इस तरह से इन्हें inherit कर सकते हैं so it's going to go into the prototype and say I don't know where it is so that's the prototype is actually an animal object तो यहाँ पर हमें अब एक तरीके से animal name मिल जाएगा और हम इसे exactly इस तरह से demonstrate कर सकते हैं इसे खार करते हैं animal object यहाँ create करते हैं so it's have name and just have it called animal by default हम इसे ज़्यादा complex नहीं करना चाहते तो हम यहाँ पर पहले दो string define करते हैं and it's function here and this is the main object तो यह वो object है जिसके दोरा हम इसे inherit करने वाले हैं और यह इस तरह से यहाँ overwrite हो जाएगी तो आप दिख सकते हैं कि यह काफी आसान है हमें बस function को overwrite करना है और एक बार ऐसा करने के बाद हमें वो value वापस मिलती है जिसके लिए हमने इसे हमारा animal name पास किया है तो यह value यहाँ पर store हो रही है और अब हम इसे surely close off कर सकते हैं तो इसके लिए हमें semicolon को use करना होगा तो अब हम यहाँ पर एक और object create करेंगे and it's going to be called cannon and in this situation I'm going to create a name inside it तो यह सभी tracking purpose के लिए use किये गए हैं और यह काफी different चीज़े हैं when I'm going to create another one which is called wolf which is in cannon species so it is going to have a name of wolf और अगर हम इसके prototype को यहाँ पर cannon के लिए override करें और wolf के लिए भी तो उसके लिए बस हमें cannon में in prototypes को assign करना होगा और इनके animal objects इस तरह से assign हो जाएंगे so now the prototype is actually an animal object and is going to also do the same thing for wolf तो यह हमें एक तरीके से able कर देता है कि हम एक multiple object यहाँ पर create कर सके क्योंकि हमें यहाँ पर multiple inheritance को perform करना है तो यह different levels होते है inheritance के जिसके दौरा हमें situations को create करना होता है और हमने जिस तरह से cannon object को यहाँ पर इस prototype के लिए assign किया है तो आपको याद रखना है कि हमने कौन सी चीज किस prototype के लिए override की है so its constructor is actually going to point to the main object and object so you are going to have to reset the constructor for it तो हमें अभी इसी वक्त इसे करने की जूरत नहीं है हमें बस अभी cannon prototype को देखना है और फिर इस prototype के लिए हमें इस constructor को follow करना है जिसके द्वारा हम cannon के लिए इस value को equal करेंगे और फिर हम exactly विल्कुल सेम तरीके से तो ये सभी methods और variable हमारे cannon prototypes के अंदर है जिसके द्वारा हम इस process को follow कर सकते हैं So something like architect wolf is equal to new wolf and I'll show you how to get a hold of these parent or animal methods तो अभी हम इसे यहां पर use करने जा रहे हैं So inside this now we will be able to come in here and access the two strings even though two strings only in the animal objects तो मैं आपको भी दिखाऊंगा कि ये कैसे कारे करती हैं So it is a document right here So we will say architect wolf like this और अब हम यहां पर इस string के लिए इसे multiple levels पर jump up कर सकते हैं because c, cannon, and wolf are all separated from the animal object और अब हम यहां पर इन सभी चीज़ों को separate कर चुके हैं तो अब हम किसी any informations को proper तरीके से यहां पर output के purpose पर use कर सकते हैं So you can say my name is wolf so it's going to use the name part right here और अभी यहां पर दो strings को इस तरह से use कर रहा है जिसे हमने यहां पर locate किया है So एक anim project है जो perfectly यहां पर सही तरीके से कार कर रहा है और अगर आप इसकी functioning को देखें तो इसके लिए हमने यहां पर एक animal function create किया है So it's going to access and it is going to jump from the wolf to cannon तो यह इस तरह से animal object को create करता है और हमने इसके लिए एक string use की है जिसमें हमने name को pass किया है तो बस आपको यह सभी चीज़े properly सही तरीके से manage करनी होगी तभी आप इनका use कर सकेंगे तो यह एक demonstration है और अब मैं आपको polymorphism के बारे में भी बताना चाहूंगा और यह बताऊंगा कि कैसे हम wolf के instances को in animals के लिए check out कर सकते हैं So we are going to do that is go architect wolf instance of animal and you can see that comes back is true so the wolf is actually an animal even though it is also still a wolf so pretty cool stuff and other things and function तो अब हम यहाँ पर इस prototype को change कर सकते हैं और अब अगर हम cannon में wolf और सभी animals objects को इस तरह से properly use करना चाहें तो उसके लिए हमें यहाँ पर इस prototype के लिए कुछ values assign करनी होंगी and it's another object here तो अब हम इसकी values को यहाँ पर change कर रहे हैं and we are referencing it come in here so we are going to create gift sound in the same way तो जैसा हमने पहले किया है उसी तरह से यहाँ पर यह values फिर से return होंगी and say this name says and then reference sound which is only inside the animal object तो अभी हम अपने prototype को यहाँ पर define कर सकते हैं और अभी आपको ज़्यादा परिशान होने की जरूरत नहीं है so we can't assign a different sound for our cannon and also come in and define a different sound for our wolf तो अभी हम यहाँ पर के वर इन objects को इन prototype के लिए assign कर रहे हैं और आगे हम आर्कटी वूल्फ के लिए इसे वेरिफाई करना चाहेंगे so you can wolf says girl wolf so it's able to use the sound that's been attached to the animal object तो यह यहाँ पर इस तरह से attach किया गया है और हम इसे use कर सकते हैं so specifically हमने इस prototype को इस wolf name के लिए इस तरह से use किया है और यह काफी अच्छी तरह से यहाँ पर manage किये गया है और एक बहुत ही important बात है जो मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा कि हमने capable prototype को इस तरह से inherit किया है जिससे कि हम इस process को और अच्छी तरह से देख सके so let's go and create another function now और अगर आप यहाँ पर देखें तो हमने यहाँ पर इससे rodent के नाम से call किया है and it's going to assign anything तो अभी हम इसे rodent के equal कर रहे हैं then we will create another one called rat तो अब हम rodent prototype के लिए इसे एक नए animal को create करना चाहेंगे so we went to trick and you so you dare and throw an animal तो अब यहाँ पर rat prototype दुबारा हमने rodent से equal किया है और अगर हम आप constructor को reset कर दें तो हम देखेंगे कि rodent prototype constructor यहाँ पर इस trick पर कार कर रहा है तो हमने अभी इस prototype prototype constructor को बहुत ही अच्छी तरह से manage किया है और इसे अभी rat के equal कर रहे हैं तो अभी हम एक specific type of rat को new rat के लिए target करना चाहते हैं और आपको ध्यान रखना है कि हम यह सभी चीज़े animal object के अंदर कर रहे हैं so we are going to say to a string and I will put that and if we reload it you are going to see my name is rat pops up तो यह काफी आसान है हमें बस animal object के लिए prototypes को यहाँ पर add करना होता है तो आई अब देखते हैं कि इसे कैसे clean किया जाना है और मैं नहीं चाहता कि आप बिलकुल भी परिशान हों और अभी हम एक intermediate function को यहाँ पर use कर रहे हैं so I am going to create a function that's going to handle a lot of massive work for me तो मैंने अभी इसे call किया है extend and it is going to pass in a child as well as a parent object तो मैं अभी इसे temporary create कर रहा हूं and I am calling it now मैंने इसे uppercase letter में यहाँ पर define किया है so they are objects and that's the reason why I use that just to differentiate them तो temporary यहाँ पर hold की जाएंगी और अब हम अगर town की तरफ देखे so this is the prototype and I am going to assign the parent prototype तो मैंने अभी child prototype के लिए इसे इस तरह से यहाँ पर define किया है और अब हम यहाँ पर एक new temp value इसे देना चाहते हैं so this is a object and we have here and then child prototype constructor is going to equal to child such short of handles assigning the prototypes as well as assigning the constructor तो आपको अब यह चीज़े ध्यान रखी होगी कि यह चीज़े कैसे कारे कर रही है और यह चीज़े क्यों इतनी important है so let's be created other function call deer और यह अभी deer के equal होने वाला है after then the sound is equal to start और अभी हम deer के लिए यह value animal object को इस तरह से assign करने वाले है so just going to extend passing in or new deer object then also passing in an animal object तो यह काफी आसान तरीके से यहाँ पर create की जा चुकी है और हमने अभी इसे value भी define कर दी है तो सबसे पहले अभी हम यह देखेंगे क्या की रिया कैसे कार करती है so go and create a different specific type of deer तो अभ हम इसके लिए इसे ELK से equal कर रहे है and it is a new deer अभी हम इस information को यहाँ पर output के रूप में नहीं दे सकते so we will say ELK get sound which is inherited from the animal object to accidentally मैंने इसे भी इस animal के लिए यहाँ पर delete कर दिया है और यह एक तरीके का object है तो ऐसा करने से पहले आईए इस value को यहाँ पर paste कर दे तो अभी तक हमने जो चीज़े देखी मैं नहीं चाहता कि आप किसी भी चीज़ को different ways to streamline तो यह वो process है जिसके द्वारा हम javascripting में inheritance को use करते हैं और अब हम देखेंगे कि कैसे हम parents method को यहाँ पर call करेंगे आप इसे super class भी कह सकते हैं इसके लिए हम पहले इसे refer करना चाहते हैं तो अब मैं यहाँ पर एक vehicle object create करना चाहता हूँ और इसे मैं कुछ functions से यहाँ पर assign करूँगा so this is the parent object और अब हम यहाँ पर इसके prototype के लिए दुबारा इसे कुछ values यहाँ पर define करेंगे तो यह different type of function है जिससे हमने पहले define किया था so it's function and this guy is just going to return this name मैं अब इन सभी चीज़ों को बहुत simply तरीके से आपको बताना चाहता हूँ तो सबसे पहले हमें drives forward को यहाँ पर create करना है so we will separate this and then we will also throw in a stop function तो हमें अभी name stops के लिए यहाँ पर यह value return होगी so I am going to create another object और इसे हम call करते हैं truck तो अभी यह नेम यहाँ पर इस तरह से pass किया जाएगा और हम इसमें अभी value equal कर रहे हैं और बात में हम इन सभी को एक different function के through inherit करेंगे so inside vehicle for truck so we will go truck prototype equal to new vehicle और अब हम यहाँ पर आते हैं और constructor में value assign करते हैं so constructor equal to truck and now we will override the drive parent method तो अब हम यहाँ पर एक dot prototype को try करेंगे और यह देखेंगे कि कैसे हम override method को यहाँ पर use करते हैं तो यहाँ पर एक function है इसके द्वारा हम in different चीज़ों को यहाँ पर use कर सकेंगे इसके लिए हमें यहाँ पर message पहले create करना होगा that is drive message इसके द्वारा हम parent method में प्राप्त होने वाली values को इसके equal करेंगे और फिर उसे हम call करेंगे तो अभी हम इस prototype के अंदर है and I can do the vehicle prototype drive and I am going to follow that with apply और अब हम इसे यहाँ पर pass करने जा रहे हैं और यह हमें vehicle version को यहाँ पर call करने के लिए allow करेगा so it's drive even though I am overwriting the drive version for vehicle inside of my truck object तो अब मैं ऐसा कर सकता हूँ and I can say return तो यहाँ पर अब यह drive message throw हो रहा है और इसके द्वारा हम यह proof कर सकते हैं कि यह चीजे properly कारे कर रही है so it still works plus equal to and since this is a truck it's going to able to drive through a field because it's a big tough truck और अगर आप यहाँ नीचे की तरफ देखें तो अब हम यहाँ पर इसे verify कर सकते हैं now let's go and create a jeep which is going to a truck object and we will just pass in jeep as a name for it तो हमने अभी यहाँ पर इसे jeep drive से call किया है and then jeep stop और अगर आप यहाँ पर देखें तो automatic यह सभी चीजें यहाँ पर drives forward की तरफ जा रही है जो हमारा main vehicle है तो आप देख सकते हैं कि vehicle drives इस तरह से हाँ forward की गई है और इसमें हम use किये गए name जिसको हमने कुछ values assign की है उसे use कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो कुछ any fields भी add कर सकते हैं और वो आप truck field में यहाँ पर add करेंगे तो यह वो तरीका है जिसके द्वारा हम parent method को यहाँ पर call करते हैं तो अभी हम यहाँ पर कुछ चीज़ें करेंगी जिसके द्वारा हम यह समझेंगी कि कैसे हम jazz over को यहाँ पर open करते हैं हमारे browser पर और मैं आपको शुरुआत से लेकर अभी तक जो चीज़ें आपको समझा रहा हूँ मैं नहीं चाहता कि आप उनमें किसी भी चीज़ें का बदलाव करें और हमने जैसे जैसे जो चीज़ें execute की हैं मैं चाहता हूँ कि वो अभी चीज़ें आप समझें क्योंकि अब हम आगे बढ़ रहे हैं और सबसे पहले हम अभी browser पर कोई भी चीज़ यहाँ execute नहीं करना चाहते क्योंकि यह काफी different चीज़ है और यह देखेंगे कि हमारे object property यहाँ पर किस तरह से define की गई है और हमने उसे कैसे change किया है तो यह सभी चीज़ें हम JavaScript के अंदर कर रहे हैं और मैं आपको अब यह दिखाऊंगा कि कैसे हम EC6 को यहाँ पर use कर सकते हैं और कैसे हमारे लिए बहुत सायक है मैं सभी चीज़ों को आपको define करना चाहता हूँ और मैं अभी same तरीके से जैसे हमने बाकी steps में हर एक part को equal किया है उसी तरीके से हम यहाँ पर भी बिना change किये सभी चीज़ें बिल्कुल आसान तरीके से करेंगे So come in here and define methods So we define some num1 and num2 तो यह इस तरीके से define किये गए है कि यह बिल्कुल common है और किसी भी अलग-अलग different languages में नहीं है So we will say num1 plus num2 and then document.write So stuff is going to be done in exactly तो यह बिल्कुल same तरीके से यहाँ पर हो रही है and अब अगर हम इसे copy करके यहाँ पर नीची की तरफ पेस्ट करें So we copy this scratch js is going to allow to see what the future is your javascript is going to look like तो मैंने अभी इसे copy करके यहाँ पर paste किया है और अब अगर हम इसे run करें तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर 1 plus 2 is equal to 3 और यह बिल्कुल कारे कर रही है तो आप देख सकते हैं कि इसके लिए हमें किसी भी तरीके के function को यहाँ पर रखने की जरूरत नहीं हुई या फिर किसी column की या फिर हमें यहाँ पर किसी तरीके के code को यहाँ लिखने की जरूरत नहीं पड़ी है तो यह बिल्कुल common है अन्नेर programming languages की तरह है और अगर आप इनकी classes की तरफ देखें यह कैसे एक use की जाती है तो इसको बिल्कुल हमने पहले की तरीके change किया है So this is our currently class and don't exist inside a javascript लेकिन आज हम javascripting के बारे में बात कर रहे हैं और हम इस point पर इसे यहाँ पर exactly इसी तरीके से define करना चाहते हैं So we are going to define a class inside of ec6 और अभी हम इस class को यहाँ पर इस तरह से create कर रहे हैं और तब हम यहाँ पर कुछ constructor बिल्कुल separately इन values को pass करने के लिए use करेंगे So we are passing in the x position and the y position और इसके बाद हम इनमें कुछ different values के set को use करेंगे तो अब हम इसे change करने जा रहे हैं और देखते हैं कि कैसे हमारी class यहाँ पर use की जाएगी तो हमने जो भी value यहाँ पर pass की हैं उन्हें हम पहले commas से separate कर लेंगे So we wouldn't need to do that anymore of our different functions that we create inside of here तो हमें बस इसकी position के लिए जाना होगा और फिर हम इसे return कर सकते हैं और पहले की तरीके ही हम यहाँ पर सब कुछ चीजे हैं बिल्कुल आसान तरीके से करना चाहते हैं मैंने ही चाहता कि आपको किसी भी तरह की परेशानी हो तो अगर हम यहाँ पर नीचे की तरफ देखें So we are create a point let's just call it point So this is the simple new point pass in 100 and 200 तो यह हमारे document.write का पार्ट है तो अब हम इसे यहाँ पर paste कर सकते हैं and let's go and copy this and see that is work over inside of here So paste that in, it's there और अब हम इसे यहाँ पर run करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह कैसे यहाँ पर इस class में कार कर रही है और यह सभी चीजे हमारे javascripting में यूस हो रही है चल दिए हम कुछ specific object oriented stuff को भी यहाँ पर perform करके देखेंगे हमारे ec6 के साथ और हम यहाँ पर एक object create कर रहे हैं which is animal object और इसे हम इस class में यूस करना चाहते हैं So अब हम यहाँ पर एक constructor create कर रहे हैं और इसे हम कुछ values यहाँ पर assign करके देखते हैं So go to string and return animal in name this name we're going to able to create a static function as well we will be able just come in and type static get animal and return new animal तो आईए देखते हैं कि पहली site पर यहाँ पर किस तरह से create किया जाना है तो अब हम इसे एक new animal object पर create कर रहे हैं और इसे generate करके देखते हैं किसे कैसे call किये जाएगा So get animal function inside of here तो यह एक तरीके का static function होगा जिसके द्वारा हम इन चीजों को extend कर सकते हैं और गर हम चाहें तो इसे different तरीके से यहाँ पर inherit भी कर सकते हैं इसके लिए हमने inheritance property भी तक सीख ली है So we can just inherit everything that animal has inside of it just by putting extend inside of there तो अब हम यहाँ पर कुछ animal values को इस तरह से change कर सकते हैं and we can also get an owner we are also going to able to call a super class in an easier way ऐसा करने के लिए बस हमें एक super preference यहाँ पर देना होगा और फिर हम automatic इसे initialize कर सकते हैं और इसके name के द्वारा हम इसे super constructor में call कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि अभी यह animal object के अंदर exist नहीं कर रही है क्योंकि हमने अभी तक इसे assign नहीं किया है तो हमें अभी इसे assign करना होगा और तब हम इसे overwrite कर सकते हैं हमारी इस string के लिए so inside of our dog object and return we will be able to call a super version of to string so just by putting super in front of it you can see this is just easier we can say dog is named and pass out the name like that तो अब हम इसे इस तरीके से यहाँ पर perform कर सकते हैं और अगर आप इसके बारे में और चीज़े जाना चाहें तो आप description में इसके बारे में और चीज़े देख सकते हैं तो यहाँ पर आपको कई सारे code मिल जाएंगे so we will say pass in rover now and we will pass in Paul and rover's owner now we can pass in print all this information तो इसके द्वारा हम इसे अब परूफ कर सकते हैं और यह देखेंगे कि यह सब चीज़े कारे कर रही है या नहीं तो यह कई सारे additional information है मैं आपको हर एक चीज़ के बारे में बताऊंगा और अगर आप इस dog object की तरफ देखें तो अब अगर हम यहाँ पर चले और इन सभी चीज़ों को copy करके अपने scratch js पर इसे use करना चाहें तो हम इसके लिए सबसे पहले इन सभी चीज़ों को यहाँ पर test purpose पर चेक कर सकते हैं तो आएए पहले इसे run कर लेते हैं तो हमारे browser information भी यह सभी चीज़े यहाँ पर include हो चुकी है और अगर आप चाहें तो इसके बारे में object oriented programming में overview देख सकते हैं कि कैसे हम इसे next person पर javascripting में change कर सकते हैं तो यह एक बहुत ही अच्छी तरीके से design pattern है और यह वो तरीका है जिसके द्वारा हम javascripting में इसे implement करते हैं आपको बस javascripting में इस pattern को बिल्कुल सही तरीके से follow करना है जिससे आप इसका सही तरीके से use कर सकें मैं आपको शुरुआत से ही कही सारे चीज़ों के बारे में बताया आया हूँ और मैं अभी इन में से 4 को यहाँ पर cover करने जा रहा हूँ So with the single tone pattern and single tones are basically used Whenever you know that you will only ever want one object to be created of specific types तो अभी हम यहाँ पर एक game character create करना चाहते हैं और इसके द्वारा हम कुछ fixed statistics को यहाँ पर perform करेंगे इसके लिए हम यहाँ पर एक object पहले create करते हैं and it's called hero तो हमने अभी इसे यहाँ पर यह name दिया है और जब यह create किया जाएगा तो अभी यहाँ पर create किया जाचुका है और एक new hero object को यहाँ पर हम create कर सकते हैं जिसके द्वारा हम यह check करेंगे कि यह value यहाँ पर exist होती है इस object के लिए या फिर नहीं हम इसे कैसे कर रहे हैं तो हमने यहाँ पर इसे अब इस तरह से type किया है अगर हम अब hero instance की बात करें तो अब हम इसे check कर सकते हैं अपने एक object के दोरा so if it is an object that means it's already been and its situation which is created and we can just go return hero instance and return the only hero object that will ever be created otherwise what we are going to do is allow them to come on and create the first hero object तो ऐसा करने के लिए हमें पहले इसकी value को यहाँ पर find करना होगा इसके लिए हम इसके name की दोरा इसे find करेंगे so अब हम hero instance को इसकी equal करते हैं और finally हमें new hero object में इसकी value return मिल जाएंगी तो यह काफी simple है जब हम single tone में इसे create करते हैं तो आएए अब देखते हैं कि आखीर यह कैसे कारे कर रही है so let's test it तो अब हम यहाँ पर एक hero ict को यहाँ पर create कर रहे हैं so we will hero type and name will be Derek of course तो यहाँ पर हमने hero को जो value दी है वो है ict तो यह name है जो हमने hero को assign किया है तो आए अब इसे verify करके देखते हैं लेकिन अभी हम इसे change नहीं करना चाहते so we are going to come in and we are going to create a new hero so let's call Paul hero क्योंकि आप याद रखें कि हम यहाँ पर एक game यहाँ पर बना रहे हैं इसके द्वारा हम हर एक hero को यहाँ पर उसके name के according call करेंगे तो अब हम अपने इस पूरे कार को यहाँ पर verify करने जा रहे हैं and it will call Paul hero if we execute that you can see that the name stays as ict तो हमने अभी केवल इसे create करिया है one hero type के लिए तो यह वो तरीका है जिसके द्वारा single tone pattern यहाँ पर कार करता है और अगर हम factory pattern की तरफ चलें तो आए देखते हैं कि factory patterns को किस तरह से use किया जाता है और कैसे हम इसमें different objects को create कर सकते हैं so let's stick with our game analogy weapons को generate करेंगे और इसके लिए हम different heroes को यह values assign करेंगे तो आप description में यहाँ पर types of weapons को देख सकते हैं जो हम यहाँ पर use करने जा रहा हैं सबसे पहले हमें इसे set करना होगा so by default हमने यहाँ पर sword weapon set किया है because this is sword and then we will also define the metal the style of sword and whether it's a magical sword or not likewise so let's say that the hero start offs with the option of either having a sword or a bow और हम चाहें तो इसे बात में change कर सकते हैं और हम चाहें तो इसे bow पर भी set कर सकते हैं so this is a default now I left that और यहाँ पर अभी यह metal नहीं करता कि हमने metal यहाँ पर लिया है या फिट क्या चीज़ लिए तो आई इसे पहले drop करते हैं और आगे के materials को यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे call कर सकते हैं और इसे कैसे use किया जाना है तो अभी हम default purpose पर इसे long bow की तरफ set कर रहे हैं and have magic be false now what we are going to do is create a weapon factory तो यह एक weapon factory होगी जिसे हम कुछ specific types के लिए यहाँ पर demand purpose पर create करेंगे लेकिन अभी यहाँ पर यह सब चीजें इस तरह से नहीं हो रही हैं now here I am going to define everything underneath now I save weapon factory and target the prototype तो आई यह इस weapon को create करें और अगर हम अब इस function की बात करें जिसे हमने यहाँ पर pass किया है हमारे description में आप यह देख सकते हैं कि यहाँ पर types of weapons हैं तो अब हम इसे यहाँ पर pass करना चाहते हैं and we will just go weapon class और यहाँ पर by default हमने इसे null पर set किया है and say if the description for weapon type is equal to sword well in that situation we will set our weapon class that we want to use I want to use here I am following a class लेकिन actually यह object यहाँ पर differentiate करने के यह try किया गया है तो यह sword object है जो हमने create किया है sword object इसलिए यहाँ पर बनाया गया है जिसके द्वारा यह hero को एक sword दे सके and if in the description for weapon type they say they want a bow well then we are going to pass them back a bow object तो अभी हमें इसके लिए एक weapon class बनानी होगी तो इसके लिए हम weapon class को equal करेंगे bow से and then else if they don't pass either of course we'll just pass back false तो जैसा कि अभी हमने इसे इस तरह से define किया है तो हम इसे बाद में return कर सकते हैं और यहाँ पर अभी हम एक निया weapon object create करना चाहेंगे इसे हम कुछ values define करेंगे so then pass in the description so it's going to define dynamically and it is what type of object we are going to create for the weapon तो हमने अभी यहाँ पर इस description में इन सभी चीजों को define किया है और अभी हम इस factory के लिए इस तरह से हमारी weapon factory generate कर रहे हैं और इसे हम एक new weapon factory से equal कर रहे हैं so let's call this blade first is equal to and call weapon factory तो अभी हम यहाँ पर informations को specific types of sword के लिए pass कर रहे हैं and that it knows I am creating a sword तो एक तरिके का metal weapon है and then style is a size type of sword and then has magic तो अभी हमें यहाँ पर कुछ true values देनी होंगी और अब हम यहाँ नीचे की तरफ एक semicolon देंगे तो अगर अब हम हमारी कुछ informations को यहाँ पर print out करना चाहें हमारे weapons के लिए तो इसके लिए आये पहले इसे print out करते हैं और यदि अब हम इसे reload करें तो हम देख सकते हैं कि sword of types यहाँ पर इस तरह से dark iron metal के दवारा craft की जा चुकी हैं जो यहाँ पर print out हुई है तो आप इसे screen पर देख सकते हैं कि कैसे हम weapon factory को यहाँ पर use कर रहे हैं तो यह एक pattern है जिसके दवारा हम dynamically इन objects को create कर रहे हैं हमारे javascript में तो अगर आप यहाँ पर देखें इस decorator pattern के तरफ तो यह अब एक decorator जो हमें इन objects को runtime के वक्त इसे order करने के लिए allow करता है तो अब हमने यहाँ पर pizzas के लिए कुछ different types of topping को create करने के लिए यहाँ पर इन्हें add करना होगा और price के according हम इन default pizzas को यहाँ पर in values के लिए equal करेंगे तो हमें इसके लिए एक prototype function को create करना होगा इसके दवारा हम इसकी price को call करेंगे और हम यह सभी चीज़े यहाँ पर इसके अंदर pass करने जा रहे हैं और यह हमें हर एक pizza के लिए एक value price written करता है तो अब हम एक दूसरा object यहाँ पर generate करना चाते हैं और इसके दवारा हम कुछ extra चीज़ यहाँ पर represent करेंगे जो हम pizza में use करेंगे और जब हम इसे यहाँ पर use करते हैं तो pizza की परानी value में अब इजाफा हो जाता है और अब यह बढ़ जाती है तो इस तरह से हमने इसे temporarily यहाँ पर store किया हुआ है और अब हम हमारे pizza के लिए यह values create कर सकते हैं तो जैसे जैसे हम इसमें चीज़ जोडते जाते हैं उसमें price value भी बढ़ती जाती है और अब हम यहाँ पर एक pizza value यहाँ पर pass करने जा रहे है जिसमें हमने extra cheese object को भी use किया है so it's added and now what we will able to do is get our update price for our pizza तो अब हम यहाँ पर हर एक चीज़ को add करने के बाद हमारे price value में जो इजाफा होगा वो इसमें update हो जाएगा तो यह different objects हैं जिसको हमने dynamically यहाँ पर use किया है और मैं आपको यह दिखाना चाहूंगा कि यहाँ पर बहुती आसान तरीके से यह सब चीज़े हो रही है और हमें बस इन सबी चीज़ेों का ध्यान रखना है कि हम यह सब चीज़ें किस परपस पर use करना चाहते हैं और अब अगर हम बात करें अपडेट हुए pizza की value में तो वो अब पढ़कर 11 dollars हो चुकी है तो हमने यहाँ पर single tone को use किया है और इसके बाद हमने यह last pattern देखा जिसमें हमने within patterns को observes किया तो observer pattern एक ऐसा pattern है जो single object के दोरा use किया जाता है और इसके दोरा आप different object को भी notify कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो observers को भी यहाँ पर notify कर सकते हैं तो अब हम यहाँ पर इसे create करने जा रहे हैं and I am going to call an observe about तो यह करिके का observe है इसके दोरा हम अन्य चीज़ों को यहाँ पर observe करेंगे तो इस observable needs to have a list of people that have subscribed to be able to told some bit of information तो मैं इसे एक stock market के energy के रूप में use करने जा रहा हूँ और यहाँ पर हमें कुछ couple of functions को use करना है जिसके दोरा हम इन सभी prototypes को यहाँ पर observe कर पाएंगे तो यह different functions हैं जिसे हम यहाँ पर use कर रहे हैं यहाँ पर इसे subscribe करने के लिए option दिया हुआ है तो अब हम इसे यहीं पर छोड़ रहे हैं और यह देखते हैं कि हम subscriber के लिए इसे कैसे pass कर सकते हैं तो यह काफी आसान चीजे हैं आपको बिलकुल भी परेशान नहीं होना है and now we are just going to subscribers pay references to other objects दि subscribe and push on this new subscriber so this is on to that array तो probably हमें अब इसे unsubscribe करने की भी जूरुत पड़ेगी so let's give them an option of unsubscribe तो हमने इसे एक और option दिया है जो है unsubscribe और इसके द्वारा हम इसे subscription और unsubscription के purpose पर यूज़ करने वाले हैं तो जब भी कोई व्यक्ती से subscribe करता है तो वो subscriber list में चला जाता है और हम उसको बाद में match कर सकते हैं so our rack so subscriber length and then increment throw all those until you will find one तो अब हम यहाँ पर इस subscriber को इस value के लिए equal करने जा रहे हैं और अगर हम बात करे unsubscriber की तो जब हम उसे यहाँ पर equal करते हैं इस value पे तो उसके लिए हमें इस function में इसे pass करने की जूरत होगी so I am going to this subscriber and I am going to splice them out of our array तो अब हम इसे इस तरह से कर सकते हैं और इस array में अगर आप in items की तरफ देखें तो यहाँ पर बहुत सारी चीजे हैं जिसे हम यहाँ पर अभी छोड रहे हैं तो यहाँ पर subscribers की वो list है जिसे हम name की according यहाँ पर pass करेंगे तो यह वो information है जो आप screen पर अभी देख सकते हैं और अगर कोई भी व्यक्ति से unsubscribe करता है तो वो values हमारी यहाँ पर आ जाती है जिसे हम इस informations के द्वारा सभी चीजों के लिए publish कर सकते हैं और इस function के द्वारा हम subscription और unsubscription को publish कर सकते हैं तो हम देख सकते हैं कि कैसे different subscriber इन्हें use कर रहे हैं और यह हमें notify करेगा कि यहाँ पर क्या changes हो रही है and I want to use a for loop this subscriber and then cycle through all of them तो अभी हमें subscriber के लिए इसे call करने की जुरुरत है और दुबारा हम इस function को फिर से use करेंगे जिसके द्वारा हम feminine data को यहाँ पर receive करेंगे तो यह वो informations है जो हम receive कर रहे हैं and अब हम इसे create करना चाहते हैं तो ऐसा करने के लिए हमें यहाँ पर आना होगा और हमें अब इसे observe करने की जुरुरत है so who is going to push data to all of the observers तो आगे बढ़ें और एक brokerage house को यहाँ पर create करके देखते हैं so let's call this organ fanny and it's very classy name अभी हमने एक organ fanny को यहाँ पर create किया है जिसके द्वारा हम data functions में इन values को receive करेंगे तो यह inheritance property को यहाँ पर use कर रही है and I am just trying to keep this simple and it's going to output some information on the screen तो यहाँ पर कुछ information हमें यहाँ पर receive हो रही है और अब हम इन informations को यहाँ पर push कर रहे हैं और यहाँ पर अगर हम बात करें pass करने की तो हम इन informations को यहाँ पर pass करना चाहते हैं और इसके बार अब हम यहाँ पर एक top notch investment company के लिए इसे create करने वाले हैं तो अब हम जो चीज़ करने वाले हैं उसके लिए तो एक नया observable हम यहाँ पर create करेंगे So just go new observable there and observable object तो अब हम यहाँ पर subscribe peoples के लिए इस observable object को use करेंगे और इसके बाद हम इसके organ funny object को यहाँ पर pass करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर same चीज़ कर सकते हैं जो कि हम bold man X के लिए use करना चाहते हैं तो जब हम इन सबी चीज़ों को use कर रहे होंगे तो हम इससे related informations को यहाँ पर different subscriber के लिए push कर सकते हैं So just by calling publish, let's say I want to put something out like IBM at certain price 14,530 or something like that तो अब हम इसे check करने के लिए able हो चुके हैं तो आकिर क्यों हम इसे unsubscribe नहीं कर सकते मैं आपको इसके लिए दिखाऊंगा कि यह कैसे कार करती है So just go observable and unsubscribe and who is going to unsubscribe from our wonderful service and let's say it's organ funny group तो आपको एक चीज़ याद रखनी होगी कि हमने unsubscribe के लिए skype fair को यहाँ पर call किया है जो कि हमें output के रूपे unsubscriber's name को यहाँ पर return करता है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर data pass किया जा रहा है और यह data अब हमें यहाँ पर receive हो रहा है तो यह different objects हैं आप देख सकते हैं कि यह information हमारे screen पर अब यह print हो चुकी है हमने यहाँ पर इसे update किया हुआ है and we can say something like on subscribe and then we can come in and also notify that another pricing change has occurred with IBM तो अभी हम इसे execute कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि finally हमें यह information राप्त हो रही हैं जो हमने यहाँ पर publish करते वक्त पास की थी तो जब भी हम यह सभी कारे कर रहे होते हैं तो हमें उससे related data यहाँ पर receive होता है and this is every single subscriber and receiving data print all this information out on the screen तो आप यहाँ पर organ funny and subscribed को देख सकते हैं और इसके नीचे अगर आप देखें तो यहाँ पर हमें bold man yaks की सारी notifications मिल जाएंगी तो हमने इस lecture के माधियम से object oriented javascripting के बारे में काफी कुछ समझा और अगर आप के मन में कोई भी question हो तो आप मुझसे question section में जाकर किसी भी तरह की का question हमसे पूछ सकते हैं तो इस course को अब हम यहीं पर समाप्त करते हैं इस lecture के लिए बस इतना है thank you